बड़ी खबर आपको बता दें, एसपी के अध्यक्ष अखिलेश यादव का रामपुर दौरा होना था, फिलहाल वो दौरा रद्द हो गया है। तो लखनऊ पार्टी ऑफिस पहुंचे हैं Akhilesh Yadav. पार्टी दफ्तर में राजेंद्र चौधरी और कई विधायक मौजूद हैं। तो पहले ये कल ही यहां पर तय कर लिया गया था कि रामपुर का दौरा करेंगे और सवा बारह बजे कहीं ना कहीं रामपुर पहुंचेंगे, लेकिन फिलहाल इस दौरे को रद्द कर दिया गया है और लखनऊ में पार्टी ऑफिस पहुंचे Akhilesh Yadav, जहां पर राजेंद्र चौधरी और कई विधायक वहां मौजूद हैं। और नरेंद्र यादव फिलहाल हमारे साथ, हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ गए हैं। नरेंद्र, आ, कल से हम देख रहे हैं कि आजम खान जो मुश्किलों में घिरे थे, अब किस तरह से मुश्किलें सामने उनके हैं और फिलहाल रामपुर से सीतापुर शिफ्ट किया गया है। इस बीच जानकारी ये मिल रही थी कि Akhilesh Yadav रामपुर पहुंचेंगे, क्योंकि अब शिफ्ट कर दिया गया आजम खान को, तो सीतापुर को लेकर संकेत काफी थे कि शायद सीतापुर जाए, लेकिन फिलहाल आपके पास क्या जानकारी, कहा जा रहा है कि पार्टी मुख्यालय में एक बैठक चल रही है और उसमें क्या मंथन?
देखिए, फिलहाल अभी सपा राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव लखनऊ के अपने इस दफ्तर पर मौजूद हैं, जहां उनके साथ प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल मौजूद हैं और वरिष्ठ नेता अहमद हसन मौजूद हैं। इससे पहले राम गोविंद चौधरी विधानसभा के प्रतिपक्ष के नेता वो भी आए थे, उन्होंने भी मुलाकात किया था और अखिलेश यादव से वार्ता हुई थी। और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई विधायक भी अखिलेश यादव के साथ मौजूद हैं और बैठक चल रही है। इससे पहले कल रामपुर जिला प्रशासन से अनुमति मांगी गई थी कि Akhilesh Yadav रामपुर पहुंचेंगे, जिसको लेकर का उनकी कार्यक्रम घोषित कर दिया गया था, लेकिन रात में ही आजम खां और उनके बेटे और उनकी पत्नी को सीतापुर जेल शिफ्ट कर दिया गया। इसको देखते हुए अखिलेश यादव ने अपना रामपुर का दौरा निरस्त कर दिया है और सुबह से ही अखिलेश यादव अपने दफ्तर पर मौजूद हैं, जहां पर वो अपने पदाधिकारियों के साथ, वरिष्ठ नेताओं के साथ अग, अगली रणनीति के लिए वार्ता कर रहे हैं। और उनके साथ अभी इस समय बात की जाए तो प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल मौजूद हैं, राजेंद्र चौधरी मौजूद हैं, अहमद हसन मौजूद हैं और कई विधायक अखिलेश यादव के साथ वार्ता कर रहे हैं।
जी
अगली रणनीति पे अखिलेश यादव अभी थोड़ी देर में हो सकता खुलासा करें, इसके बाद ही सूचना मिल पाएगी कि अखिलेश यादव सीतापुर जाएंगे कि नहीं जाएंगे, पार्टी का इस मामले पर क्या स्टैंड रहता है। हालांकि कल भी उनके ट्वीट के द्वारा और प्रेस विज्ञप्ति के द्वारा ये बयान आया था अखिलेश यादव का कि ये बदले की कार्रवाई है और बदले की कार्रवाई में Samajwadi Party विश्वास नहीं करती है और ये गलत है और उन्हें हाई कोर्ट पर कोर्ट पर भरोसा है और उनको न्याय मिलेगा।
हम्म
तो Samajwadi Party के लिए एक बड़ी चुनौती है, कहा जा सकता है एक मुसीबत की घड़ी है कि जब उनके तीन बड़े नेता जेल में हों और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष इस समय।
लेकिन नरेंद्र ये बताइए, अभी जो बैठक वहां पर चल रही है और आप कह रहे हैं कि इस बैठक के बाद ही अगली रणनीति तय होगी, क्या ऐसा लगता है कि पार्टी के पास कुछ यहाँ पर विकल्प है या कुछ ऐसी चीजें हैं कि शायद वो आजम खान को बचा ले, कि ऐसी यहाँ पर पावर अभी मिलती हुई दिखाई दे रही है पार्टी के भीतर?
जी देखिए, पार्टी अपनी रणनीति बनाएगी जिसमें हो सकता है कि रामपुर जाएं, उनके परिजनों से मिलें या सीतापुर जाएं, जेल में मिलने का प्रयास किया जाए, क्योंकि जहां Akhilesh Yadav और Samajwadi Party के साथ और दल भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगा रहे हैं कि बदले की कार्रवाई है और ऐसा नहीं करना चाहिए राजनीति में, तो वहीं Akhilesh Yadav अपनी रणनीति के तहत पार्टी कार्यकर्ताओं से बात करके सीतापुर जा सकते हैं या रामपुर जा सकते हैं या कोई आंदोलन प्रदर्शन की रणनीति अपनाई जा सकती है।
हम्म
लेकिन हाई कोर्ट के निर्देश पे और तमाम जो कोर्ट के आदेश पर इनको जेल हुआ है, कई मुकदमे दर्ज हैं, तो कोर्ट के फैसले के खिलाफ पार्टी नहीं जा सकती है। वो प्रदर्शन का रास्ता अख्तियार कर सकती है, विरोध का रास्ता अख्तियार कर सकती है या जेल में जाकर उनसे मुलाकात कर सकती है, इस मामले पे अपनी अपना बयान जारी कर सकता है।
हम्म
लेकिन ज़्यादा विकल्प नहीं मौजूद हैं, कोर्ट का फैसला है और आजम खां जेल में है, कोर्ट ही उनको जेल से रिहा करेगा, वही मामले की सुनवाई करेगा, लेकिन पार्टी को अपना स्टैंड इस पे साफ करना होगा।
बिल्कुल। हम्म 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 यानी कि इंतजार करना होगा अभी नरेंद्र की ये जो बैठक चल रही है वो खत्म हो और उसके बाद क्या निर्णय सामने निकल कर आता है, आगे की रणनीति पता चलेगी। धन्यवाद आपका फिलहाल नरेंद्र हमारे साथ जुड़ने के लिए।